मुश्किल काम को आज हम आसान बनाते हैं और बहुत ही जल्दी होती है और हमारी जो ख़राब होने वाली चीज़ को हम बचा लेंगे और कभी-कभी टाइम को भी हम बचाना चाहिए। हेलो फ्रेंड्स, चलिए देख लेते हैं आज के tips and tricks नुस्खा जिसकी वजह से हमें हर जगह पैनिक नहीं होनी पड़ेगी और चीज़ें हमारी ख़राब नहीं होगी।
पसंद आई तो फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए। ऐसे वीडियो में बने रहिए, प्यार देते रहिए और हाँ प्लीज़ दोस्तों कोई भी नेगेटिव कमेंट प्लीज़ मत दीजिए। देर ना करके चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला वाला टिप्स यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने गैस पे कढ़ाई पे पानी लेके गैस में बिठा दी। इसके बाद इसमें एक थोड़ा सा तेल डाल रही, ये है हमारी रिफाइंड ऑयल और ये है हमारी नमक। और यहाँ पे देखिए घर पे जो हमारी नूडल्स होती है, हम हक्का नूडल्स हो, नॉर्मल नूडल्स हो, कुछ भी नूडल्स हो, ये नूडल्स का जो चाहिए बहुत ही लोग बहुत ही चाहते हैं नूडल्स खाने के लिए और नूडल्स को बहुत लोग पसंद करते हैं। ये एक तरह की अच्छा फास्ट फूड है, लेकिन लोग बहुत ही प्रीफर करते हैं। लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है दोस्तों पता है, यहाँ पे मैं नूडल्स को डाल दी और यहाँ पे देखिए नूडल्स को उबाल रही हूँ। और यहाँ पे थोड़ी सी थोड़ी चीज़ों को हम ध्यान रखेंगे। जब भी नूडल्स हमें खाने का मन होता है ना, कभी कभी नूडल्स इतने प्यार से तो बनाते हैं, लेकिन इस ये थोड़ी सी गड़बड़ी से हमारा नूडल पूरा ख़राब हो जाता है। और अक्सर ये नूडल्स खाने के लिए हम स्ट्रीट जाते हैं और स्ट्रीट फूड खाते हैं। आज ये नूडल्स बहुत ही पसंद आती है, तो कभी कभी इसको हम खाते हैं। तो बनाने का तरीका थोड़ा थोड़ा टिप, टिप्स हमें यहाँ पे फॉलो करनी चाहिए। जब भी नूडल्स को हम उबालेंगे और उबलती पानी में डालेंगे और इसके बाद इसको डायरेक्टली क्या करेंगे, ये सेवेंटी परसेंट हो जाए तभी इसको इस तरह से छन्नी में डालकर डायरेक्टली हम छान लेंगे। ये ज़्यादा उबल जाएगी तो ये चिपचिपा बन जाती है और नूडल्स बहुत ही परफेक्ट नहीं बनती है। तो इसकी कुकिंग रोकने के लिए तुरंत हम इसको ठंडे पानी में धो लेंगे। इससे क्या होगा कि हमारे नूडल्स चिपचिपे नहीं होंगे, खुले खुले बनेंगे, पूरा परफेक्टली स्ट्रीट फूड जैसा बनेगा। और और ये चिपचिपा तो बिल्कुल नहीं होगा। छोटे छोटे बातों के ध्यान रहे क्योंकि ये मैदा है। और इसके बाद हम रिफाइंड तेल से थोड़ी इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, हाथ से हो नहीं तो चम्मच से हो, इसको अच्छे से मिक्स करनी चाहिए। तेल हर नूडल्स में लगनी चाहिए ताकि ये ज़्यादा ना उबले और ना पके और चिपचिपा ना हो। छोटे छोटे ध्यान कर रखेंगे तो परफेक्टली नूडल्स हम घर पे बना सकते हैं। और नूडल उबालने के लिए हमें कम से कम पाँच से सात मिनट काफ़ी होता है और हाई फ्लेम पे नूडल को उबालेंगे। छोटा छोटा टिप्स है, लेकिन इसे देखिए कितने अच्छे से नूडल हमारे टूट रहे हैं। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वाला hacks मेरा saree को लेकर है दोस्तों। जब भी अक्सर हम क्या करते हैं ना, saree हम बहुत ही पहनते हैं, तो हम क्या करते हैं जब भी पार्टी वगैरह जाते हैं, कहीं पे जाते हैं, ओकेजन होता है, घर पे तो नहीं, बाहर जब घर पे जो saree पहनते हैं उस, उसके लिए ये टिप्स नहीं है। जो हम बाहर जाते हैं इस तरह की हेवी saree पहनते हैं ना, दो सिल्क saree हो, इस तरह से ये फैंसी saree हो, कॉटन saree हो, जो इस तरह की saree हम लोग पहनते हैं, शादी ब्याह में जाते हैं, पूजा में पहनते हैं, ओकेज़न में पहनते हैं, तो क्या करते हैं हम इस तरह की saree को हम बहुत ही प्यार से पहनते हैं और पहनने के बाद जब अगर दिन भर हमें इस तरह की saree में रहनी है तो इसको हमें कंफर्टेबल बनानी चाहिए। अगर हम कंफर्टेबल बनाएंगे तो हम कंफर्टेबली पहन सकते हैं। तो saree में अक्सर ये दिक्कत हो जाती है, हम इतनी महंगी saree होती है और blouse तो बहुत ही सुंदर हम लोग बनाते हैं पहनने के लिए, तो हम क्या करते हैं ना, blouse में एक दिक्कत हो जाती है जो कि saree तो रह जाती है लेकिन blouse ख़राब हो जाती है और उसी तरह से saree की मैचिंग blouse नहीं मिलती है क्योंकि saree के साथ ब्लाउज पीस ही एक अकेली आती है। तो तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे मैं एक सैनिटरी पैड ले आई। पैड घर में लेडीज़ लोग इस्तेमाल करते हैं, तो सैनिटरी पैड से बहुत सारे hacks बनती है और ये सैनिटरी पैड एक पैड ना हमारी बहुत ही महंगी blouse को बचाएगी। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं ना, कैंची से काट लेते हैं जो सैनिटरी पैड को हम, अगर पैड जितना बड़ा हो जितना छोटा हो उससे कोई दिक्कत नहीं है। पहले हम अपने हिसाब से काटते हैं हमें किस तरह की साइज़ की चाहिए। बड़ा साइज़ तो इसमें बिल्कुल नहीं चाहिए, छोटा नहीं तो मीडियम साइज़ यहाँ पे चल जाएगी। छोटे छोटे टिप्स और ट्रिक्स जो हम फॉलो करते हैं हमारे काम बहुत ही आसान बन जाती है और समय की जो बहुत ही महंगी होती है, समय बहुत ही वैल्यू होती है उसकी, तो समय को बचानी चाहिए। तो छोटे छोटे टिप्स से हमारी समय भी बचती है। तो यहाँ पे मैं पीसेस में काट रही हूँ, मुझे इतनी देखिए इतनी छोटे पीसेस चाहिए तो इस तरह से मैं पीसेस में काट रही हूँ। तो यहाँ पे इतनी ज़्यादा छोटा भी करना नहीं है, तो यहाँ पे देख लेते हैं पहले हमें किस तरह से काटनी है। हम इसको पहले स्टिकर थोड़ा निकाल देते हैं। निकालने के बाद हम क्या करेंगे, इससे एक टालकम पाउडर जो घर पे होती है ना, ये टालकम पाउडर इसके ऊपर छिड़क देते हैं और अगर आप परफ्यूम इसके ऊपर छिड़कना चाहते हैं तो इसको भी परफ्यूम भी थोड़ा लगा लीजिए। इससे काम बहुत ही हेल्पफुल काम है और इसकी जो दिक्कत होती है ना, बहुत ही हम परेशान होते हैं उस दिक्कत से। तो चलिए ये दो पैड में हमने छोटा सा ऐसे टुकड़ा निकाल दिया, उसको दो पीसेस बना लिए। तो इतना बड़ा पीसेस भी नहीं होगा, फिर से मैं बाद में इसको आई थिंक काटूंगी, तो चेक कर लेती हूँ पहले। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे blouse ले आई और blouse को देखिए हम इसका अंदर का हिस्सा हमें चाहिए तो बाहर का हिस्सा इस तरह से हमारी जो अंडर आर्म के पार्ट होती है, देखिए ये ये जो अंदर का हिस्सा अंडर आर्म के पार्ट है, इस हिसाब से तो ये पैड मेरा बड़ा हो जाएगा। इसको मैं फिर से थोड़ा सा छोटा करूँगी। तो देखिए इसको क्या करती हूँ, फिर से काट लेती हूँ। दोस्तों आप लोग अपने वैल्यूएबल समय दे के मेरे वीडियो को वॉच करते हो, इसीलिए दिल से धन्यवाद। तो चलिए यहाँ पे मैंने काट ली, थोड़ा सा छोटा कर ली और यहाँ पे देखिए किस जगह पे मैं लगा रही हूँ ये अच्छे से देख लीजिए। जो हमारे अंडर आर्म के अंदर साइड है, अंडर आर्म पे लगा रही हूँ कि, कि blouse की इसी हिस्से में ना बहुत सारी प्रॉब्लम हो जाती है। कभी कभी saree तो नहीं रहती है, saree पूरा नया रहता है, लेकिन blouse की अंडर आर्म पार्ट ना बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाती है। हम स्वेटिंग की वजह से इस जगह से धीरे धीरे स्वेट लग के और ये blouse के अंडर आर्म ये पार्ट बहुत ही ख़राब हो जाती है और इस जगह पे छेद हो जाती है, blouse बहुत ही जल्दी गंदा हो जाता है। और इस जगह से बहुत ही गंदी बदबू निकलती है जो कि अच्छा नहीं लगता है और कभी कभी हमें पैनिक भी लगती है। छोटा सा टिप्स है लेकिन बहुत ही हेल्पफुल है, इसको ज़रूर ट्राई कीजिए। तो चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट वाला Hacks, तो बहुत ही हेल्पफुल है दोस्तों। तो चलिए यहाँ पे मैंने गैस पे एक कढ़ाई बिठाई ली, जो पुरानी कढ़ाई है मेरी, जो हम खाने पीने में इस्तेमाल नहीं करते खाना बनाने। देखिए यहाँ पे और फ्रिज में बर्फ़ में थोड़ा ले आई, बर्फ़ डाल के मैं ये बना रही हूँ। आप चाहे तो इसको पानी डाल के भी बना सकते हैं, लेकिन बर्फ़ में थोड़ा अच्छा लगता है इसको बनाने में। तो यहाँ पे हार्पिक ले आई, जो टॉयलेट क्लीनर है, बर्फ़ में थोड़ा हार्पिक डाल रही हूँ और ये हार्पिक को अच्छे से उबलने देती हूँ। ये देखिए अच्छे से उबल गई। ये परेशानी हर किचन में होता होगा और इसको अच्छे से देख लीजिए, आपकी बहुत ही बड़ी मुसीबत हल हल निकलने वाली है। तो यहाँ पे देखिए ये उबलने के बाद हम ले आते हैं हमारे गैस की बर्नर। कभी कभी बर्नर की तरफ हमारी ध्यान बिल्कुल नहीं जाती है और उसी बर्नर में जो जल जल के ना हमारी जो गैस जो छेद होती है, छेद बंद हो जाती है और गैस बहुत ही कम निकलता है। तो ये तो बहुत ही बढ़िया सोल्यूशन है, आप एक बार इसको करके ज़रूर देखिए। आपकी गैस की हल जो होती है बहुत ही जल्दी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि गैस ख़त्म जब होती है ना बहुत ही तकलीफ होती है। तो देखिए मैंने इसको उबाल दी जो दो बर्नल को, कितना काला निकला है और जो काला डस्ट पार्टिकल्स है, क्योंकि जलने के बाद उसके ऊपर परत निकल हो जाती है, वही परत देखिए अच्छे से उबल के ना निकल चुका है। पानी देखिए कितना काला बन गया, मेरे कढ़ाई भी काला बन गई। तो चलिए इसको हम नीचे निकालते हैं और इसको गर्म में कुछ नहीं करेंगे। जब ये ल्यू काम हो रहे, मतलब गरम पूरा कम हो जाए, हम इसको पकड़ सकते हैं। उस टाइम पे चलिए इसको धो लेते, साफ कर लेते और कुछ भी नहीं डालना है, जूना वगैरह लगा के ब्रश वगैरह और जो क्लॉथ ब्रश कुछ भी हो जो उसको साफ करने में इजी हो तो उसी तरह से घिस लेते और कुछ करने की ज़रूरत नहीं है इसमें, जो स्टिक वगैरह कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह से अंदर का पार्ट और बाहर का पार्ट हम इसको इसको अच्छे से साफ कर लेते। हम गैस में गैस स्टोव साफ करते, लेकिन ये बर्नल की तरफ कभी ध्यान नहीं जाती है और उसी जगह पे जो छेद बंद होके रहती है और सारे गैस की ब्लॉकेज वहीं पे रह जाती है, होती है और गैस ठीक से निकलती नहीं, फ्लेम तो अच्छी नहीं होती है। खाना बनाने में बहुत ही वक्त लगती है, गैस बहुत जल्दी खर्चा हो जाती है, बहुत छोटे छोटे काम मतलब मुसीबत आती है। तो इस सारा हल एक ही जगह पे है, बर्नल अच्छे से साफ कर लीजिए। देखिए बर्नल जैसे हम नया गैस लेते हैं ना, उसे ऐसा ही हो गया। मैंने भी नहीं सोचा था कि बर्नल ऐसे ही ऐसे नया जैसा बन जाएगा, पीतल जैसा पूरा ब्लैक बन गई थी मेरी बर्नल। देखिए कितने अच्छे से बर्नल मेरी साफ हो गई और इसको खाली पानी में, सादा पानी में धो लेते हैं और कुछ नहीं करना है दोस्तों। ये किचन में बहुत ही हेल्पफुल हो जाएगी ये जो टिप्स है। आप ये टिप्स देखने के बाद ना बहुत ही मुसीबत जो लगती है काम, वो आसान हो गया। तो चलिए इसको हमने धो लिया। धोने के बाद कितने अच्छे से मेरे बर्नल, दो बर्नल चकाचक हो गए। और देखिए इसको धोने के बाद पाँच मिनट का काम था, हो गया। होने के बाद इसको चलिए हम इसको अच्छे से साफ़ कर लेंगे कपड़े से, क्योंकि देखिए पानी बर्नर में रहता है तो फिर वो गैस को आने नहीं देता है। तो इसको अच्छे से साफ़ करके ड्राई कर लेते हैं। ड्राई करने के बाद हम इसको जला के देखेंगे कैसा हमारा ये टिप्स काम आया कि नहीं आया। तो देखिए आप ज़रूर इसको घर पे कीजिए, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देगा। कैसा लगा आज का वीडियो? आई होप थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगे। वीडियो पे बने रहिए, प्यार देते रहिए।